केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती परीक्षा में कटिहार में ब्लूटूथ लेकर परीक्षा देते महिला परीक्षार्थी को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। सीताराम चमरिया डिग्री कॉलेज परीक्षा केंद्र से पकड़ गए इस मुन्ना भाई के बारे में जानकारी देते हुए जांच में पहुंचे एडीएम ने कहा कि प्रथम पाली के परीक्षा खत्म होने के कुछ देर पहले एक महिला परीक्षार्थी से ब्लूटूथ डिवाइस बरामद हुआ है, जिसके बाद महिला पुलिसकर्मियों द्वारा उसे हिरासत में लेकर थाने ले जाया जा रहा है। आगे इस बिंदु पर और गहराई से जांच की जाएगी कि इस ब्लूटूथ डिवाइस के माध्यम से परीक्षा के समय उसने किस किस से संपर्क किया था।
देखिए, मुन्ना भाई पकड़ाने के मामला की बात जहाँ तक है, आपको पता है कि केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती के द्वारा आज जो है अग्निक पद पर जो हम लोग परीक्षा ले रहे थे दो सिटिंग में, तो सीताराम चमरिया जो डिग्री कॉलेज है वहाँ पे परीक्षा समाप्ति के लगभग सात आठ मिनट पहले एक भी एक कमरे में एक जो महिला परीक्षार्थी थी उनको ब्लूटूथ डिवाइस के साथ जो है डिटेन किया गया और उसके बाद तुरंत उसको हम लोग पुलिस कस्टडी में ले करके बाकी उनसे जांच पड़ताल की जा रही है और उसके खिलाफ जो है एफआईआर भी करने की प्रक्रिया जारी है। तो एफआईआर करने के बाद और फिर थाने पे उसके बयान लेने के बाद ही पता चलेगा कि उसने ब्लूटूथ के माध्यम से कहाँ कहाँ किससे संपर्क स्थापित किया है, उसके बारे में अभी नहीं कुछ कह सकता है, लेकिन हाँ उसको पुलिस कस्टडी में लेके और थाने पे दे दिया गया है। बाकी पुलिस इन्वेस्टिगेशन करेगी। और उस कमरे में जो दोनों वीक्षक थे प्रतिनियुक्त वीक्षण कार्य के लिए, कर्तव्य में लापरवाही के प्रति लापरवाही बरतने के लिए उनके खिलाफ खिलाफ भी हम लोगों ने संज्ञान लिया है और उनको भी हम लोगों ने थाने पे बुला के उससे भी पूछताछ कर रहे हैं। अगर साक्ष्य मिलेगा और पर्याप्त सबूत मिलेंगे तो उनके विरुद्ध भी हम लोग कठोर कानूनी कार्रवाई करेंगे। सीएस से भी हम लोग स्पष्टीकरण मांग रहे हैं और जो यहाँ पे स्टैटिक मजिस्ट्रेट थे उनसे भी हम लोग स्पष्टीकरण मांग रहे हैं। कुल मिलाकर परीक्षा में लापरवाही किसी भी स्थिति में जिला प्रशासन के द्वारा बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
फिलहाल इस मामले में परीक्षा केंद्र के सीएस, केंद्र के मजिस्ट्रेट और उस परीक्षा हॉल में मौजूद दो शिक्षकों को भी जांच के लिए बुलाया गया था। जांच के बाद ही मामला और साफ हो पाएगा। Punjab Kesari टीवी के लिए कटिहार से अभिषेक की रिपोर्ट।